आज Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
हेलो दोस्तों, आइए देखते हैं एक प्रश्न। समाकलनकरें dx बटे में एक माइनस एक्स और एक प्लस एक्स स्क्वायर का। तो ये ऐसे इस तरह के जो प्रश्न होते हैं उनको हम आंशिक भिन्नों द्वारा हल करते हैं, ठीक है। तो हम यहाँ पर क्या करेंगे, सबसे पहले तो मान लेते हैं कि माना i बराबर क्या है, समाकलन dx बटे में a माइनस एक्स और एक प्लस एक्स स्क्वायर। तो इस तरह के प्रश्नों को हम आंशिक भिन्नों द्वारा हल करते हैं। हम यहाँ पर लिखेंगे आंशिक भिन्न से, ठीक है, आंशिक भिन्न से हम क्या लिख सकते हैं, एक बटे में एक माइनस एक्स और एक प्लस एक्स स्क्वायर, ठीक है। इसको हम क्या लिख सकते हैं, ए बटे में आंशिक भिन्न से क्या लिखते हैं, एक माइनस एक्स और प्लस, जब यहाँ एक प्लस एक्स स्क्वायर यानी एक्स स्क्वायर का पद आता है तो यहाँ पर आ जाता है बी एक्स प्लस सी और बटे में एक प्लस एक्स स्क्वायर, ठीक है। अब यहाँ से हम एलसीएम लेंगे, एलसीएम यही आएगा एक माइनस एक्स एक प्लस एक्स स्क्वायर, तो वो दोनों तरफ से कट जाएगा, तो यानी ए की गुणा किसमें होगी, एक प्लस एक्स स्क्वायर में, plus B x plus C की गुणा किसमें होगी, एक माइनस एक्स में होगी, ठीक है। तो एक बराबर किसके होगा, a plus a x square, फिर प्लस बी एक्स के अंदर गुणा कर देंगे तो b x minus b x square plus c minus c x, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, एक्स स्क्वायर के गुणांकों की तुलना कर देंगे। तो एक्स स्क्वायर का गुणांक यहाँ है ए माइनस का बी, ठीक है, और इधर एक्स स्क्वायर का गुणांक है ही नहीं, तो यानी कि ए माइनस बी किसके बराबर होगा, जीरो के बराबर होगा। ये पहली समीकरण आ गई, ठीक है, ये आपकी समीकरण एक हो जाएगी। फिर दूसरा क्या है, एक्स वालों की जब तुलना करेंगे तो यहाँ पर है बी एक्स और सी एक्स, यानी कि बी एक्स यानी बी माइनस का सी, ठीक है, बी माइनस का सी ये किसके बराबर होगा, क्योंकि यहाँ पे x का भी गुणांक नहीं है तो इसलिए b माइनस सी बराबर जीरो होगा। ये समीकरण दो हो जाएगी। और अब अचर पद की तुलना करते हैं, तो अचर पद क्या है, a और c, तो a प्लस सी, ठीक है, ये किसके बराबर होगा, ये बराबर होगा एक के, क्योंकि उल्टे हाथ पर अचर पद कितना है, एक है, ठीक है। तो अब क्या हम करेंगे कि ये जो हमारे पास दो समीकरण है ए माइनस बी और बी माइनस सी, इससे हम ए और सी में एक समीकरण निकाल लेते हैं। तो हमारे पास ये क्या आ जाएगी समीकरण, सी माइनस का सी प्लस का बी बराबर जीरो। दोनों को जोड़ेंगे तो बी से बी कट जाएगा, यानी ए माइनस सी बराबर कितना आ जाएगा, जीरो आ जाएगा, और ए प्लस सी बराबर कितना है, एक है। तो अब यहाँ से जब इन दोनों को जोड़ेंगे तो सी से सी कट जाएगा, यानी दो ए बराबर कितना आ जाएगा, एक, यानी ए बराबर कितना हो जाएगा, एक बटे में दो। तो समीकरण एक से, समीकरण एक से, ठीक है, समीकरण एक से क्या होगा, B बराबर हो जाएगा a, ठीक है? यानी कि ये भी एक बटा दो हो जाएगा। और अगर इसे समीकरण तीन मान लें तो समीकरण तीन से c बराबर कितना हो जाएगा? समीकरण तीन से c बराबर कितना होगा? एक माइनस एक बटे में दो, यानी कि प्लस का एक बटे में दो, ठीक है? अब इसके बाद हम क्या करेंगे? हमारी जो समीकरण थी i बराबर, वो क्या हो जाएगी? समाकलन a a का मान कितना है? एक बटे में दो समाकलन dx बटे में एक माइनस का x। यही तो था। ये देख लीजिए, यहाँ पर मैंने a का मान रखा है। फिर bx प्लस सी तो कितना आएगा? प्लस समाकलन b b का मान है एक बटे में दो x प्लस c c का मान भी एक बटे में दो है। और बटे में क्या है? बटे में है हमारा एक प्लस एक्स स्क्वायर, ठीक है, और dx। तो ये कितना आ जाएगा? एक बटे में दो समाकलन dx बटे में एक माइनस एक्स प्लस यहाँ से एक बटा दो कॉमन लेके बाहर, और ये क्या बचेगा? X प्लस एक और बटे में एक plus x square d x, ठीक है। तो यहाँ से कितना हो जाएगा? एक बटे में दो समाकलन dx बटे में एक माइनस एक्स प्लस एक बटा दो समाकलन, इसको हम अलग अलग कर सकते हैं, कैसे? X बटे में एक plus x square d x और प्लस एक बटा दो एक बटे में एक plus x square d x, इस तरह से अलग अलग कर सकते हैं। अब ये तो कितना हो जाएगा? एक बटे में दो लॉग, ये होगा मॉड के अंदर एक माइनस एक्स, और इसके क्योंकि एक माइनस एक्स को एक तरह से हमने टी माना है तो उसका जो अवकलन होगा वो बटे में आएगा, यानी माइनस का एक बटे में आ जाएगा, प्लस एक बटा दो, यहाँ पर क्या करेंगे? एक प्लस एक्स स्क्वायर को टी मान लेंगे। तो जब इसको मैं साइड में बता देता हूँ, जब एक प्लस एक्स स्क्वायर को टी मानेंगे, माना, ठीक है, ये मेरा साइड का काम है, तो एक प्लस एक्स स्क्वायर को जब टी मानेंगे तो क्या आएगा? दो एक्स बराबर डी टी बटे में डी एक्स आएगा अवकलन करने पर, तो एक्स डी एक्स किसके बराबर आ जाएगा? डी टी बटे में दो के बराबर। तो यानी कि ये कितना हो जाएगा? एक बटे दो गुणा में एक बटा दो समाकलन एक्स डी एक्स की जगह डी टी और बटे में दो तो बाहर पहुंच गया और बटे में टी प्लस एक बटे में दो। ये किसका सूत्र होता है? ये सूत्र होता है टेन इनवर्स एक्स का। टेन इनवर्स एक्स का समाकलन का ये सूत्र होता है। अब इसके बाद ये हो जाएगा माइनस का एक बटा दो लॉग मॉड के अंदर एक माइनस एक्स प्लस एक बटे में चार, ये हो जाएगा लॉग टी, ठीक है, मॉड के अंदर, और प्लस एक बटे में दो टेन इनवर्स एक्स और प्लस का क्या आ जाएगा सी। सी क्या है यहाँ पर? समाकलन स्थिरांक है। तो यहाँ से हमारा i बराबर कितना आ जाएगा? माइनस का एक बटा दो लॉग, ठीक है, और ये क्या हो जाएगा? एक माइनस का x प्लस एक बटे में चार लॉग t का मान कितना है? एक प्लस एक्स स्क्वायर।
और प्लस एक बटे में दो टेन इनवर्स एक्स और प्लस का सी, ठीक है। अब क्या कर सकते हैं हम, आई बराबर इसमें से अगर हम एक बटा दो दोनों में से कॉमन ले लें तो क्या बचेगा यहाँ पे, यहाँ बचेगा एक बटे में दो लॉग मॉड के अंदर एक प्लस एक्स स्क्वायर, ठीक है, और माइनस यहाँ बचेगा लॉग मॉड के अंदर एक माइनस एक्स, ठीक है, और प्लस का एक बटे में दो टेन इनवर्स एक्स और प्लस का सी, ठीक है। अब क्या कर सकते हैं हम यहाँ पे एक बटे में दो, ठीक है, ये जो एक बटा दो है ये इसकी घात में पहुंच जाएगा, क्यों? क्योंकि आपने एक सूत्र पढ़ा होगा, वो कौन सा सूत्र होता है कि अगर n log m दिया हुआ है तो ये क्या हो जाता है, log m की घात n हो जाता है। ये जो n आगे होता है ये m की घात में पहुंच जाता है, तो ये हो जाएगा log अंडर रूट के अंदर एक प्लस एक्स स्क्वायर, ये हो जाएगा। तो यानी कि माइनस का, अब ये क्या हो जाएगा log एक माइनस का x, ठीक है, मॉड के अंदर, और मॉड बंद प्लस एक बटे में दो टेन इनवर्स एक्स और प्लस का c, तो यानी कि ये कितना हो जाएगा एक बटे में दो, ठीक है। और यहाँ से हम मॉड हटा सकते हैं, क्यों? क्योंकि एक्स स्क्वायर तो अगर माइनस एक्स अगर माइनस भी होगा तब भी एक्स स्क्वायर तो प्लस ही आएगा, और यहाँ पर भी प्लस है, तो यानी ये हमेशा, ये वाला पूरा पद हमेशा प्लस का आएगा। तो इसको हम लिख सकते हैं लॉग, अब देखिए आपने एक सूत्र और पढ़ा होगा log m minus log n का, तो ये क्या हो जाता है लॉग m बटे में n, ये वाला भी सूत्र हम यहाँ पे लगा सकते हैं। तो ये क्या हो जाएगा अंडर रूट के अंदर लॉग एक प्लस एक्स स्क्वायर बटे में एक माइनस का x, इसको मॉड में ही रखेंगे, ठीक है, और प्लस एक बटे में दो टेन इनवर्स एक्स प्लस का c, ठीक है, आई बराबर ये आ जाएगा और यही आपका उत्तर होगा। इस तरह से हल करके बता देंगे।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET, I I T, JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।